नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Emitra Solution पर और मैं हूं Ganesh Ojha. दोस्तों आज हम बात करेंगे RGHS में फैमिली का जो रजिस्ट्रेशन है वो हम किस प्रकार से कर सकते हैं। दोस्तों हमारे पास में बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि हम फैमिली का रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से कर सकते हैं, तो उसी की जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ में। वीडियो पसंद आ जाता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर कर देना और साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख देना। दोस्तों चैनल के ऊपर नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करने के साथ ही साथ में आपको बेल के आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन भी कर लेना है, ताकि जब भी मैं इस चैनल के ऊपर जो भी वीडियो डालूंगा उसकी जानकारी तुरंत आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। फैमिली रजिस्ट्रेशन का मतलब है कि पेंशनर की मृत्यु हो जाती है, उसके बाद में उसके परिवार वालों को जो पेंशन मिलती है उसका रजिस्ट्रेशन हम किस प्रकार से करेंगे। तो बहुत बड़ी समस्या लोगों के सामने थी कि फैमिली का रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करें। पेंशनर का रजिस्ट्रेशन तो आ गया था, लेकिन फैमिली पेंशनर का जो रजिस्ट्रेशन था वो बंद था। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों सबसे पहले आपको SSO ID से लॉगिन कर लेना है। यदि आपके पास में एम्प्लॉय आईडी है तो आपको उसे यहाँ पर लॉगिन कर लेना है, यदि नहीं है तो आपको सिटीज़न आईडी बना लेनी है। दोस्तों यदि आपके पास में जो भी एम्प्लॉय आईडी है उससे भी लॉगिन करोगे तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको यहाँ सिटीज़न ऐप पर आ जाना है। जैसे ही आप सिटीज़न ऐप पर आओगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, उसमें से आपको RGHS पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जो एम्प्लॉय आईडी है उससे तो आप केवल जो कार्यरत कर्मचारी हैं उनका ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और यहाँ पर आपको सिटीज़न आईडी से ही रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। यहाँ पर दोस्तों इस प्रकार से आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर आपको इसको बंद कर देना है। इसके बाद में अब आप देख सकते हो यहाँ पर इस प्रकार से डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों पहला ही ऑप्शन आ रहा है register as pensioner and family pensioner. यहाँ पर फैमिली पेंशनर का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पर दूसरा जो ऑप्शन है वो है register as retired judicial officer या पेंशनर एंड फैमिली पेंशनर, यानी जुडिशियल ऑफिसर यदि है तो वो यहाँ से करेंगे और यदि साधारण कोई भी पेंशनर है तो उसका रजिस्ट्रेशन हम यहाँ से करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इसको क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो हमारे सामने एक नया डैशबोर्ड है वो आ जाएगा। यहाँ पर तक आपको सभी को पता है कि क्या करना है, आपको जन आधार कार्ड नंबर यहाँ पर लगा देना है। यहाँ पर जन आधार कार्ड नंबर जैसे ही लगाओगे तो आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना होगा। आपके सामने इस प्रकार से डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर जो भी पेंशनर था यानी कि जैसे फैमिली पेंशनर में यदि आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो इसमें जो भी पेंशनर था उसकी डिटेल तो यहाँ पर आएगी नहीं। तो अब उसके बाद में यहाँ पर जो भी व्यक्ति पेंशन प्राप्त कर रहा है उसकी, तो उस फैमिली मेंबर को हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर मैं किसी भी व्यक्ति का नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे उसके बाद में हम कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर उसकी डिटेल्स आ जाएगी। यहाँ पर सबसे पहले तो जो पेंशनर था उसकी पेंशनर की डिटेल आपको यहाँ पर भरनी है। साधारण पेंशनर है तो यदि आपको यहाँ पर pensioner R S C pension rules इसको सिलेक्ट करना है। यदि फैमिली पेंशनर है तो आपको यहाँ पर फैमिली पेंशनर को सिलेक्ट करना है। आपको इतना ही ध्यान रखना है। पहला जो ऑप्शन है ए I S pensioner यानी ऑल इंडिया सर्विस पेंशनर यदि है तो आपको ये सिलेक्ट करना है, और A I S family pensioner है तो आपको ये सिलेक्ट करना है। यहाँ पर बस इतना ही आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर फैमिली पेंशनर है तो आपको यहाँ पर फैमिली पेंशनर को सिलेक्ट करना होगा। यदि साधारण कोई पेंशनर है तो आपको उसको सिलेक्ट करना होगा। उसको सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर पीपीओ नंबर और जो भी ज्वाइनिंग डेट या जो भी रिटायर्ड डेट है वो आपको यहाँ पर भरनी है और वेरीफाई बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वेरीफाई बटन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से ये सारी डिटेल्स है वो यहाँ पर आ जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो define family with respect to selected pensioner, तो यहाँ पर उस फैमिली को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जितने भी मेंबर जो जन आधार कार्ड में होंगे उनकी डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगी, तो आपको उनको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद में यदि यहाँ पर अन्य लोगों के नाम नहीं आ रहे हैं तो रूल्स एंड रेगुलेशन के अनुसार उनको पेंशनर के रूप में माना नहीं गया है। यहाँ पर जैसे ही सभी लोगों का डिटेल्स आ जाए इसके बाद में आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर उसकी पूरी डिटेल्स है वो आ जाएगी। और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको जो टर्म्स एंड कंडीशन है उनको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर सबमिट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप सबमिट बटन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शन आ जाएगा, you have successfully registered, facility of downloading of e card will be commencing soon, यानी जो भी ई कार्ड की सुविधा है वो जल्दी ही यहाँ पर आ जाएगी। तो यहाँ पर सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो आप इस प्रकार से फैमिली पेंशनर का रजिस्ट्रेशन है जो कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आ जाता है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख देना। चैनल के ऊपर नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर लिखा करें, क्योंकि यदि कमेंट बॉक्स में आप कमेंट लिखते हो तो इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। आप वीडियो को भी लाइक करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। तो आप लाइक ज़रूर किया करें और साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिखा करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।